हलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चायन क्यान प्लस पर उत्रपदेश अधीनस सेवा चायन आयोग परिच्छा संबंधी कुछ अपडेट्स हम लेकर हाजिर हैं काफी सवाल उठ रहे थे जेई परिच्छा से संबंधित कि अब EWS का मैटर सौल हो चुका है यानि कि ये तैं हो गया है कि दोनों भर्तियों यानि कि जेई 2016 और 2018 दोनों में EWS का मैटर EWS लगेगा तो अब सबसे बड़ा सवाल अब भर्तियों के मन में है कि परिच्छाएं कब तक होंगी इसका हम आपको जवाब देंगे सलेबस कब तक जारी होगा EWS मैटर इन दोनों संबंधित हम अपडेट आपको देंगे और जेई की नई बर्तियों से संबंधित कुछ बड़ी अपडेट है जिसकी भी हम कुछ जानकारी आपको देंगे कितना समय लगेगा परिच्छा में जेई के इन सभी चीजों पर हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे तो चली शुरू करते हैं चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब तब लाइकन को प्रेस करना मत भूलेगा इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चली शुरू करते हैं सच्छो पब्लिकेशन आप सभी के लिए लाया है पी इटी इस्पेसल बुक जिसमें पी इटी का संपूर सलेवस कवर किया गया है और 22 तो अबजक्टिव प्रेस्ण भी दिये गया है प्रतेख टॉपिक को विस्तृत रूप में cover किया गया है उसके बाद प्रतेख टॉपिक के बाद उस टॉपिक से related one liner प्रश्ण भी दिये हुए है उसके बाद objective प्रश्ण भी दिये है तो आप हर प्रकार से पढ़ाई पहले details में फिर one liner के साथ revision उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं उसके बाद आप objective प्रश्ण करके अपनी तयारी को जाच सकते हैं काफी अच्छी book है हमने देखी है और काफी लोग इसको book को suggest कर रहे हैं तो description box पे link है आप जाके online या अपने नजदी की retailer से मिलके यह book को पर्शेज कर सकते हैं चलिए आगे वड़ते हैं अब हम आपको बता देए जेई से सम्मंदित चीजें detail में जेई से सम्मंदित देखी आपकी जो EWS का matter solve होने के बाद आप क्या है कि आयोग दोनों भरतियों की file जो 2016 है और 2018 है दोनों भरतियों की file को विभाग में वापस भेज देगा जी हां भेज देगा इस क्यों कह रहे हैं क्योंकि जो EWS या कि कोई भी आरच्छन का मुद्दा वो विभाग का काम होता है आयोग का काम नहीं होता है आयोग को विभाग जैसे विग्यापन सहुपेगा जिन पोस्ट पे जितनी भरति करने को कहेगा वो कर देगा उससे मतलब नहीं रहेगा तो बड़ी बात यह है कि अब यह फाइल विभाग के पास फिर से जाएगी विभाग कितने समय में आपको फाइल आयोग को वापस करता है EWS का आरच्छन लगा के वो देखेगा कितने सीटे हैं कितने आरच्छन की सीटे बनेंगी उन सब चीजों को लगा के देखने के बा बड़ी बात यह है तो अभी फिलाल उमीद है कि आपको अगले हपते यह आपका यूपीटी प्लेसी विभागों में यह जो है दोनों बर्तियों का फाइल भेज देगी उसके बात क्या होगा विभाग जल्दी से अगर फैंसला लेते हैं तो जल्दी से विभाग चाहे तो एक हपते में फैंसला लेके वापस आयोग को भेजते हैं और 2018 की बर्ति का सलेबस अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है अभी आयोग ने इसका तयार कर रखा था EWS का मैटर की वज़ा से रोग दिया गया था हलंकि आयोग ने तयार करके रखा था इसका सलेबस कार्मी की विवाग में सलेबस से संबंदित जो है अनुमती कार्मिक विवाग को भेजेगा तो यह है यह दोनों है तो कुल मिलाके आप मान लीजिए कि अगर विवाग तेजी से काम करता है है अपनी सरवोच इस्तर की तेजी दिखाता है तो तो भी आपकी परिच्छा होने में कम से कम अगस्त स्टार्टिंग लग जाएंगे क्योंकि अभी विवाग को फाइल भेजेगा फिर विवाग उस पे अरच्छर पे फैंसला लेगा उसके बाद फिर आयोग को फाइल भेजेगा फिर आयोग जो है सलेवस के लिए कार्मिक विवाग भेजेगा कार्मिक विवाग उ उसके बाद फिर आयोग को भेजेगा, उसके बाद आयोग सलेवाज जारी करेगा, परिच्छा तिति की गोफड़ा करेगा, इन सभी प्रक्रिया में कम से कम आपको वो तीन महीने के समय लगेगा, तो ये बता दे हम कि J की दोनों परिच्छा हैं, 2016 और 2018 किसी भी हालत में अगस्त के पहले नहीं हो पाएंगी, जो लोग आपको बता रहे हैं कि परिच्छा जून में होगी, जुलाई में होगी, वो सब आपको गुमरा कर रहे हैं, किसी भी हालत में not any cost, अगर बहुत तेजी लिखाई गई तो जुलाई लास्ट में आपका पेपर हो सकता है, अलंकि इसकी संभावना बहुत काम है, अगस्त के पहले आपका पेपर नहीं हो पाएगा, इस चीज़ को आप जान लीजिए, तो तैयारी आप उसी हिसाब से करिए, और एक बड़ी अपडेट ये है कि J की कई सारी भर्तियों के अधियाचन यूपीटिपलेसी को प्राप्ट हो चुके हैं, इन भर्तियों की संख्या सिर्फ जूनियर इंजिनियर की बात करना हूँ, छे हजार से अधिक पदों का अधियाचन यूपीटिपलेसी को मिल चुका है, जिसकी हम आपको सेपरिट वीडि की नहीं होने वाली है, तो फिलाल आप सभी को है, EWS का मेटर, अब देखिए समस्चा ये है कि अब आयो कैसे जब फॉर्म भरा लिया है बिना EWS के तो कौन EWS में जाएगा, को नहीं जाएगा, अभी ये आयो को भी फैंसला लेना होगा, क्योंकि यहां पर देखिए समस्च चाहिए है, ये फॉर्म भराने के बाद जब किसी ने EWS में दावा ही नहीं किया, तो वो कैसे करेंगे, तो सारी चीजें है, अब देखिए कैसे होगा, ये तो वक्त ही बताएगा, आयो क्या फैंसला लेता है, लेकिन फिलाल आपकी परिच्छा अभी नहीं होने जा रही त इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक ले जाएँ, जय भारत